अरे डब्बू, यहाँ कैसे आना हुआ?
अरे दीदी वो क्या है ना, कल मेरा constitution का टेस्ट है, तो मैं आपसे थोड़ा सा वही जनरल introduction लेने आया हूँ।
अच्छा तो ये बात है, चलो मैं तुम्हें जनरल introduction दे ही देती हूँ constitution का। तो अगर मैं शुरू से बात करूँ भारतीय संविधान की, तो जब भारतीय संविधान अपना इंडियन constitution बना था तो उसको बनाने के लिए अलग अलग कमिटीज़ बनी थी। उनमें बहुत सारे लोगों में अलग अलग रिकमेंडेशंस दिए थे। तो जो सबसे मेन कमेटी थी जिसने पूरा स्ट्रक्चर रेडी करा था constitution का, वह थी ड्राफ्ट कमेटी, और हिंदी में कहें तो प्रारूप समिति, जिसके चेयरमैन थे बी आर अंबेडकर। तो जिसमें ड्राफ्ट कमेटी बनी थी उसके चेयरमैन थे डॉक्टर बी आर अंबेडकर।
तो दीदी ड्राफ्ट कमेटी होता क्या है, उसे क्यों बनाया गया?
डब्बू, ड्राफ्ट कमेटी वो थी जिसने अपने संविधान का स्ट्रक्चर बना के दिया था। अब तुम पहले ये समझो, ये बताओ कि अपना भारत आज़ाद कब हुआ था?
दीदी 15 अगस्त 1947 को हुआ था।
वेरी गुड। अब 15 अगस्त 1947 को जब देश आज़ाद होने की हुआ था, तो अब किसी भी देश को चलाने के लिए उसे अपने संविधान यानी कि constitution चाहिए ही ना। तो आज़ादी के बाद 29 अगस्त 1947 को Constituent Assembly यानी कि जो संविधान सभा थी उसने एक ड्राफ्ट कमेटी बनाई थी जिसमें सात मेंबर थे और उसके चेयरमैन थे बी आर अंबेडकर। अब ड्राफ्ट कमेटी ने 21 फरवरी 1948 को एक स्ट्रक्चर तैयार करा, मतलब कि 29 अगस्त 1947 से लेकर के 21 फरवरी 1948 तक एक स्ट्रक्चर तैयार किया गया ड्राफ्ट कमेटी के द्वारा और Constituent Assembly को दे दिया गया, जिसमें एट स्केड्यूल और 315 आर्टिकल्स थे। अब Constituent Assembly ने वापस भेज दिया ड्राफ्ट ड्राफ्ट कमेटी को कि इसमें कुछ चेंजेस होने हैं, ठीक है। तो अब ड्राफ्ट कमेटी ने 26 अक्टूबर 1948 को विथ अमेंडमेंट्स करके Constituent Assembly को भेजा।
तो दीदी Constituent Assembly ने इसको कब एक्सेप्ट कर लिया था?
तो डब्बू देखो, इसके बाद में क्या हुआ था, 26 अक्टूबर 1948 को जब अमेंडमेंट्स करके ड्राफ्ट कमेटी ने Constituent Assembly को वापस भेजा था, तो उसके बाद में बहुत सारी रीडिंग्स हुई थी। रीडिंग्स मतलब कि बहुत सारी डिबेट्स हुई थी, बहुत चर्चा हुई थी उस चीज़ों पे कि अब अपन को constitution कैसा बनाना है। तो जो फर्स्ट रीडिंग हुई थी वो हुई थी फोर्थ नवंबर 1948 से लेकर के 9 नवंबर 1948 तक, ठीक है। ये बहुत ही कम समय तक के लिए हुई थी। फिर उसके बाद में हुआ था सेकंड रीडिंग हुई थी, जो सबसे मेन रीडिंग थी, जो हुई थी फिफ्टीन नवंबर 1948 से लेकर के सेवनटीन अक्टूबर 1949 तक। अब ये बहुत ही ज़्यादा मेन रीडिंग हो जाती है इसमें, क्योंकि जितने भी मेंबर्स थे जो Constituent Assembly के, उन सबको एक एक कॉपी दे दी गई थी और उन सबसे कहा था कि आप जो भी चेंजेस हैं आप हमें बता दीजिए। तो Constituent Assembly ने 7635 मतलब 7635 अमेंडमेंट्स की मांग करी थी और सबकी सहमति से, मतलब 100 परसेंट सहमति से two thousand four hundred thirty seven amendments को एक्सेप्ट किया था Constituent Assembly ने।
ठीक है, अब इसके बाद में आ जाती है थर्ड रीडिंग। जो थर्ड रीडिंग हुई थी वो 19 नवंबर से 1949 से लेकर के 26 नवंबर 1949 तक हुई थी, जिसमें जो अपने ड्राफ्ट कमेटी के चेयरमैन थे डॉक्टर बी आर अंबेडकर, उन्होंने एक रिजोल्यूशन रखा था कि constitution को अडॉप्ट कर लिया जाए।
अच्छा तो इस तरीके से constitution को अडॉप्ट किया गया था।
हाँ डब्बू, 26 नवंबर 1949 को constitution को अडॉप्ट कर लिया गया था और उसमें टू टू एटी फोर मेंबर्स ने साइन करा था। ये नंबर हमेशा याद रखना, टू एटी फोर मेंबर्स ने साइन करा था, जिसमें से एट वुमेंस थी। ठीक है, और अपने constitution को बनने के लिए two years eleven months and eighteen days का टाइम लगा था, जिसमें कि टोटल 114 मतलब 114 डिबेट्स हुई थी। और जब ये constitution पास हुआ था तब एट स्केड्यूल्स, 22 पार्ट्स और 395 आर्टिकल्स थे। और अभी तक भी यही सब है, इसमें कोई अमेंडमेंट नहीं हुआ है। पर जो स्केड्यूल्स हैं अपने वो अब ट्वेल्व स्केड्यूल्स हो गए हैं, पर जब ये बना था तब एट स्केड्यूल्स थे। और जब इसकी लास्ट मीटिंग कब हुई थी, जब तक कि मतलब constitution साइन हो गया था, उसके अंदर जब भी चर्चा चल रही थी इसको फोर्स में लाने तक के लिए, तभी 24 जनवरी 1950 तक इसकी चर्चा चली थी। लास्ट मीटिंग हुई थी Constituent Assembly की, और उसके बाद में 26 जनवरी 1950 को अपना constitution एनफोर्स कर दिया गया था।
थैंक यू दीदी, अब आपकी वजह से मैं पास हो जाऊँगा।
हाँ डब्बू, मन लगाकर पढ़ो और एक बात और ये ध्यान रखना कि तब प्रेसिडेंट डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे।
थैंक यू दीदी।
अगर आपको भी कोई डाउट है डब्बू की तरह तो आप मुझे कमेंट्स में बताइए, मैं उसी पर वीडियो बनाऊंगी।